आज मैं देख रहा हूँ कि त्रिपुरा में लोग हिंदू मुसलमान के बारे बात कर रहे हैं, ट्राइबल बंगाली के बारे बात कर रहे हैं, हमारे ट्राइबल के अंदर रियांग, जमातिया, देबबर्मा, उच्चोय के बारे बात कर रहे हैं, क्रिश्चियन हिंदू के बारे बात कर रहे हैं। कोई डेवलपमेंट के बारे बात नहीं कर रहा है, कोई एकता के बारे, थानसा के बारे बात नहीं कर रहा है, कोई रास्ते के बारे बात नहीं कर रहा है, कोई कल नौकरी के बारे बात नहीं कर रहा है। सब धर्म के नाम में या फिर एक दूसरे से लड़ने के नाम में बात कर रहे हैं। ऐसा क्यों हो रहा है? ये जहर कौन फैला रहा है? मैं आपको बोलना चाहता हूँ और अपने Tipra Motha के वॉरियर्स को बोलना चाहता हूँ, आप हिंदू हो, मुसलमान हो, क्रिश्चियन हो, मैंने ये पार्टी किसी के BTEAM होने के लिए नहीं बनाया था। हमारा आइडियोलॉजी हमारा खुद का आइडियोलॉजी है और हम लोग अपने लोगों के साथ हैं, अपने अधिकार के साथ हैं, अपने संवैधानिक कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स के साथ हैं। हमने अपना एक पॉइंट भी गिव अप नहीं किया है और ना गिव अप करेंगे। लेकिन जब अन्याय होता है, हम लोग आज अलायंस में हैं, लेकिन अगर कोई किसी को मारा जाता है, किसी के ऊपर अटैक होता है, अगर वो गलत काम है तो हमें आवाज़ उठाना चाहिए, क्योंकि हम पावर में आए हैं लोगों को मदद करने के लिए, चुप बैठने के लिए नहीं आए हैं। तो अगर हमारे कुछ लोगों को, कुछ लीडर्स को चर्बी चढ़ गई है, तो मैं अपने वॉरियर्स को बोल रहा हूं कि आपको किसी ने रोका नहीं है सत्य के लिए बात करने के लिए। सच तो बोलना पड़ेगा, truth is absolutely essential. और ये मेरा आवाज़ है, बुबागरा का आवाज़ है। बुबागरा ने आपको कभी नहीं बोला है चुप बैठो। बुबागरा ने हमेशा कहा है कि सच के लिए बात करो, अन्याय के खिलाफ आवाज़ उठाओ। तो मैं आप सबको बोल रहा हूं, एक रहिए, सबसे बात कीजिए और अपने आप को आइडियोलॉजिकली और पॉलिटिकली अलाइव रखिए। आपको अलग बन के ही काम करना है। आपको चुप बैठने के लिए मैंने ये पार्टी नहीं बनाई। तो जब करप्शन होता है, आवाज़ उठाइए। जब किसी के खिलाफ अन्याय होता है, कोई गरीब को मारा जाता है, अन्याय उठाइए। जब पुलिस स्टेशन में किसी को मारा जाता है, बात उठाइए। जब किसी का मस्जिद, मंदिर या चर्च को जलाया जाता है, आवाज़ उठाइए। शांत से उठाइए, लेकिन आवाज़ उठाइए, क्योंकि एक दिन ऐसा समय भी आ सकता है जब आप चुप रहेंगे और सब आपसे जवाब पूछेंगे कि जब आप थे तो आपने उस समय आवाज़ क्यों नहीं उठाया। जो मैं बोल रहा हूँ इसको आपको समझना चाहिए, इसमें आपको विचार करना चाहिए। मैं ये ऑडियो मैसेज भेज रहा हूँ क्योंकि मैं चाहता हूँ कि त्रिपुरा में शांति रहे, डेवलपमेंट हो और हम सब हिंदू, बंगाली, मुसलमान, क्रिश्चियन, बुद्धिस्ट सब एक संग रहे। लेकिन ऐसा नहीं हो रहा है, कुछ लोग जहर फैलाने की कोशिश कर रहे हैं। ये समय है, आपको सत्य के संग रहना है और चुप बैठने से कुछ नहीं होगा। लेकिन जब आप आवाज़ उठाओगे तो शस्त्र से नहीं, एकता से, शांत से, वायलेंस नहीं, लेकिन आवाज़ को दबाने भी नहीं दीजिए, लेकिन वायलेंस मत कीजिए। बस यही मेरा मैसेज है। जो मैं बोल रहा हूँ, विचार कीजिए।